जहिन दोस्तों मैं हूँ आपका साथी पवन कुमार चोधरी और आज फिर आपका स्वागत करता हूँ श्यामलल चोधर यूट्योब चैनल पर और आज हम बात करने वाले फ्यूचर पर्फेक्ट टेंस के बारे में जैसा कि आपको विदी थे हम अपने प्रिवेस वीडियो ल कफे इसन्टेंस को पेचान के सकते हो क्या है कि सिंटेंस के बितर आता है या उस सेन्टेंस चेर प्रज्चन में आता है गतला है इस उसको आपको पहुचानना बहुत ही ज़रूरी है, it's very necessary for us that you have to recognize, first of all, तो क्या करना आपको जब भी किसी sentence क्या रिखा हुआ है, देखना, अंत में, मतलब जब कभी आप किसी sentence कोई भी वाक्य आपके सामने हो, और उस वाक्य के अंत में, क्या है, उस वाक्य के अंत में, यदि आप, क्या है, चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, चुका होंगा, यह देखते हैं, और साथ ही साथ, लिया होगा, दिया होगा, खाया होगा, पिया होगा, नाचा होगा, गया होगा, आया होगा, यह वाली चीजे जब कभी भी आप किसी sentence के वाकिके अंत में देखते हैं तो आपको easily recognize कर देना है कि यह tense जो है आपको क्या है future perfect tense है देखिए suppose examples देता हुए आपको चुका होगा वह कोई काम कर चुका होगा मतलब इसा कोई काम जो in future वह अपन guess कर रहे है कि उस समय करेगा मतलब कर चुका होगा guessing कर हैं वह साहिं को नाचुका होगा है तो क्या करना है कि वह किव इवनिंग में नाच चुका होगा वह इसकूल जा चुकी होगी देख लीज़ु यह चुकbach यह जब्याइए बिद् टाइम की बात कर तो खुके होंगे वह खाना खा चुके होंगे में मार्केट जा चुका होगा मैंने खाना लिया होगा उसने खाना दिया होगा वह आया होगा वह कोलेज गया होगा यह वाली चीज़े जब आपका भी sentence के अंते में देखते हैं तो आपको easily you have to recognize that it is a future perfect tense next चलते हैं अपन देखिए मैं अगेन अगेन आपको बताते आ रहा हूँ हर एक वीडियो लेक्चर में मैं बात करते आ रहा हूँ आपको singular और plural के बारे में एक वचन और बहुचन के बारे में कि आपको आपके दिमाग में ये चीज़े clear कर लेनी है कि singular में है ये वाली चेन आपके दिमाग में आप बिठा लीजिए किसी का नेम हो इट कमसीं singular और आई यू वी और दे हो तो इट कमसीं प्लूरल क्या है आई यू वी और दे हो तो इट कमसीं प्लूरल आगे चलते हैं अपन सबसे पहले फिर्स अपर्स अपॉल आगे ध्यान रखने वाली फिंक्स यह हैं कि क्या है आपको उस sentence का उस जो sentence सकारात्मक sentence है मतलब अफर्मेटिव और नेगेटिव और इंट्रोगेटिव है फिचर पर्पेक्ट रिगानते में फिचर पर्पेक्ट टेंज में तो आपको उस tense को क्या करना सेंटेंस का इस्ट्रक्चर याद अटना है कि इंग्लिस में उसका इस्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे सो देख लीज़े आप सब्जेक्ट फर्स्ट अपॉल हर टेंज में अपन एवरी टेंज व्यार यूजिंग में अपना काम कर चुका हूँगा क्या करा है मतब देट टाइम के बाद करा हैं दे फ्यूचर कि में अपना काम कर चुका हूँगा अब देखिए में सबसे बेले आपको क्या लगाना सब्जेक्ट सब्जेक्ट फिक्ट है में और में को अपन इंगलिज में क्या कहते हैं में को क्या कहते हैं आई उसके बाद क्या करना है helping or music करना है helping or music क्या है इसके अंदर will have क्या है will and have so I will have क्या I will have काम करना कहते हैं वर्क क्या कहते हैं जो ब्लंसमय क्रणा जो वर्क हैं वह पूरा कर चुका होगा डु एन करना अब करना को क्या क्या गते हैं पन्दू और दू की ठरबों क्या होती है तो मेला काई में क्या कर चुका होंगा मेला काई ही कर चुका होंगा So, I will have done my work इसी परकार VE अपना नाश्ता कर चुके होंगे देखीजी VE अपना नाश्ता कर चुके होंगे अब subject क्या है सबसे बेले VE VE को English में क्या कहते हैं आपन दे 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 ने तो तेक का थरफों डगा होगा टेक की सेक्ड़ टूप थेकन तक टूप टेगन का यह एक ट्रफोंड को सब्सक्राइब चाफ क्जिट कर चूप हंगे नियूंगे उनका नास्ता विर उनका नास्ता कर चूकिन है इसी प्रकार आप किसी भी सेंटेंस हो, वह कोलेज जा चुकी होगी, आप देख लिजिए, कि विल हो जो है, इसके अंदर अगेन आपने पास एक बेनिफिट है, कि सिंगुलर हो या प्लूरल हो, अपने को विल हो यह यूज़ करना है, इसके अंदर पहले की बात है, या प्लूरल हो, इसी प्रकार आपका नेक्स एक्जामपर ले लेते हैं, आप विडियो बना चुके होंगे, आप विडियो बना चुके होंगे, इसी प्रकार आप कोई भी सेंटेंस हो, कोई भी वाक्यों you can make easy read suppose वे market जा चुके होंगे they will have gone to market वे खाना का चुके होंगे they will eaten their breakfast way their breakfast they will have eaten their breakfast they will eaten their food and इसे प्रकार कोई भी sentence we can make easy read आगे चलते हैं आगे चलते हैं next sentence बनाते हैं आपान दोस्तों आपने अभी तक हमारे श्यामला चोदरी यूटूब चैनल को like share and subscribe नहीं गया दो please like share and subscribe अब बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंस बोले तो नकारात्मक वाक्या how will we make नकारात्मक वाक्या नकारात्मक वाक्या देखिए फहले तो नेगेटिव सेंटेंस के ते किसे वह मैं आपको बता देता हूं तो नहीं अचा आप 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 इस ड्या देखिए नकारात्मक वाक्या वाट जिनके बीच में जिन वाक्या में नोड का प्रयोग मतलब नहीं का प्रयोग क्या जाता है उनको कहते हैं पनेगे किव सेंटेंस नकारात्मक वाक्या जिस sentence के बीच में या जिस sentence में आपन क्या उश करते हैं? नहीं मतलब note का प्रयोग करते हैं वो होते हैं न का अत्मपच्ट अब देख लिए आप will not have कुछ नहीं करना है आपको will have अपकी helping और गती will will have have or will के बीच में between the will and have we have to use not क्या करना है will or have के बीच में not use करना है बाकि जो remaining sentence जो है आपका sentence structure वो का as it is रहेगा remaining sentence as it is रहेगा only we have to use between the will and have not और इसी प्रकार आप अपना sentence नेक्च बनाएए देखिये क्या है कि वे अपना काम नहीं कि देख लिए आ कैना है कि मैं अपना काम नहीं कर चुका हुँगा एसे sentence जिसके जिसमें not का प्रेव होता है वो नकरात्मपाइब तो यह नकरात्मपाइब कि मैं अपना काम नहीं तो में का subject मैं इंग्जिस में कहते हैं I and helping one लिजीए विल उसके बाद यह क्या उसकरना है not not is best no only we have to use not between the will and have so I will not have आइवल नास्ता नहीं कर चुके होंगे इसी प्रकार वह कोलेज नहीं जा चुकी होगी she will not have gone to college वह नास्ता नहीं कर चुके होंगे they will not they will not have they will not have taken their breakfast वह कोलेज नहीं जा चुके होंगे they will not gone to college वह वीडियो नहीं बना चुके होंगे they will not created their video में बोट पर लिख चुका होंगा I will have right I will have right on the board I will have right on the board इसी प्रकार वे पंकार चुके होंगे they will have they will have switched on the band switched on the band इसी प्रकार कोई भी ओ you can make easily आगे चलते हैं दोस्तो यह दि आपने अभी तक हमारे सामड़ाल चोज़ यूटूब चैनल को like, share and subscribe नहीं किया है so please like, share and subscribe फड़कर interrogative sentence बोले तो प्रस्ण वाचक प्रस्ण वाचक वाचक देख लिए आगे चलते हैं प्रस्ण वाचक वाचक कुछ नहीं करना आपको sentence structure ध्यान रखना है sentence structure यह आपने ध्यान रख लिया है so you can make any sentence and easily sentence structure के से देख लिए आपको क्या करना है कि यह प्रस्णवा चक्वार्ट की जो होते हैं उसके अंद में यह वाला चिन्न आप देखते ही हैं और में हर वीडियो लेक्ट्र में आपको बताती हा रहा हूं आगे चलते हैं पन देख लिजी कि यह वाली सी ध्यान रटके पस आपको हेल्पिंग आगे लगा देनी है से सब्जेक्ट सेंटेंस इस्ट्रक्चर ध्यान रखिए आप अपने सेंटेंस में विल प्लस सब्जेक्ट अपना काम कर चुका होंगा देख लिजी उसी अपना काम कर चुका हूंगा प्लस में अपना काम कर चुका होंगा will you have taken your breakfast ? क्या वे college जा चुके होंगे ? क्या कराऊं में किसी तिसरे वेक्तिक बात कराऊं क्या वे college जा चुके होंगे ? तो will they have gone to college ? क्या वे किताब पढ़ चुके होंगे ? क्या ? वह किताब पढ़ चुकी होंगी ? सो क्या है विल सी है रीड रैड रीड रैड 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 बुक विल सी है रीड राइड बुक इसी प्रकार आप कोई भी सेंटेंज हो यूकें मैं कीजिली आगे चलते हैं अपन कि दोस्तों आपने अभी तक हमारे श्याम राइड यूटुब चनल को लाइक शेंट सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज लाइक शेंट सब्सक्राइब प्लीज बुक शेंट सब्सक्राइब कि दोस्तों मैं पहाड पर चड़ चुका होंगा अब इस सेंटेंस का आपको क्या करना है अफर्मेटिव नेगेटिव नेटिव नेटिव तीनों बनाना है जल्दी से कमेंड बॉक्स में कमेंड करना है मैं पहाड पर चड़ चुका होंगा मैं सब्जेक्ट आई पहाड पर मतलब माउंट जो केते हैं अपन पहाड और चड़ना चड़ चुका हूंगा स्वरी में पहाड पर चड़ अब चड़ना को क्या केते हैं क्लाइम क्लाइम चड़ना सेल आइम बी इस प्रकार आप जल्दी से का संटेंस को बनाएजे और अब कमेंड बॉक्स में कबाने स्यामल चड़ी यूटब चैनल थैंक यू थैंक यू